अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, I hope कि आप लोगों ने अपनी लास्ट प्रैक्टिकल नोटबुक अच्छे से कंप्लीट कर ली होगी। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं pharmacology की कॉपी, राइट? और pharmacology की कॉपी भी बिल्कुल आप लोग इसी तरह से स्टार्ट करोगे जैसे आप लोगों ने पहले स्टार्ट किया था कि आप लोग इस फर्स्ट पेपर को, इस फर्स्ट पेपर को छोड़कर यहाँ जहाँ पर आप लोग अपना नेम लिखते हो, क्लास लिखते हो और फिर स्टडीज़ बाय अपने टीचर का नेम ऑफ अपने जो भी आपका मतलब कि जिस भी क्लास के हो आप लोग फॉर the year अपना सेशन लिखते हो, ठीक है। इस चीज़ को फिल करना चाहते हो ऐसे फिल करो, या फिर अगर आप लोग अपनी कॉपीज़ को लैमिनेट करके, ठीक है, उसके ऊपर लिखना चाहते हो लाइक this one, आप लोग कहते हो कि इस तरह से आपने अपने सब्जेक्ट नेम का आपने उसका पिक्चर निकलवाई है, ठीक है, और उसमें आप लोगों ने इस तरह से नेम, उसके आगे अपना नेम लिखवाते हो, रोल नंबर के सामने रोल नंबर और फिर इंस्टीट्यूट के सामने इंस्टीट्यूट लिखवाते हो। या फिर आप लोग सिंपली पिंक कलर का या किसी भी एक कलर का आप लोग ग्लेस पेपर रैप करवा के और उसके सामने इस तरह का लेबल बनवा लेते हो, नेम लिखवाते हो, सब्जेक्ट नेम आगे लिखते हो, इंस्टीट्यूट आगे लिखते हो। या फिर इस तरह से कि पूरा एक पेपर निकलवाओ, ठीक है, अपने सब्जेक्ट का, और फिर बाद में उसके ऊपर पहले आप लोगों ने अपना सब्जेक्ट का नेम लिखा, उसके बारे में कुछ भी एक डायग्राम बनवा ली, और फिर बाद में नेम के साथ यहाँ पर आप लोग कहते हो नेम के साथ आपने नेम लिखा, roll number, then college name, right. आप लोग अगर इस तरह से नेम लिखना चाहते हो यहाँ पे लिखो। अगर आप लोग अपने पेपर के या अपने कॉपी के फर्स्ट पेपर पे लिखना चाहते हो तो आप लोग यहाँ पर भी लिख सकते हो, right. Let's start our copy. आप लोग पहले पेपर को छोड़ के यहाँ पर आप लोग अपना पॉइंटर बनाते हो, ठीक है, पॉइंटर बनाते हो, वेल एंड गुड, नहीं बनाते हो, ठीक है, तो फिर आप लोग डायरेक्ट इंडेक्स पे आ जाओ। इंडेक्स पे क्या करते हो, सबसे पहले पहले आप लोग यहाँ पर सीरियल नंबर के लिए ये ऑलरेडी लाइन लगी हुई होती है, इसके आगे डेट की जगह छोड़कर आप लोग यहाँ पर एक लाइन लगाते हो और डेट मेंशन करते हो, उसके आगे एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट जो भी होगा, number one experiment preparation of Ringer solution, number second preparation of thyroid solution, इस तरह से आप लोग बाकी सारा का सारा लिखते चले जाओगे, ठीक है। अच्छा, इसके बाद इसके सामने आप लोग पेज नंबर, पेज नंबर लिखना चाहते हो, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है कि आप लोग अगर आगे मेंशन करते हो कि किस पेज पर आप लोगों का प्रैक्टिकल लिखा हुआ है, ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे मेंशन करोगे कि कौन से पेज पर आपका कौन सा प्रैक्टिकल है। लाइक आप लोग कहते हो फोर्थ प्रैक्टिकल आपका 19 से लेकर ट्वेंटी थर्ड पेज पे लिखा हुआ है, और इसके आगे आप लोग सिग्नेचर की जगह छोड़ देते हो जहाँ पर आपका टीचर जो है वो साइन करेगा, राइट। अब इसके बाद आप लोग नेक्स्ट पेज पे भी आप लोग इसी तरह से बनाते हो, ताकि अगर आपका कोई ऐसा प्रैक्टिकल जो कि आपका यहाँ पे पूरा नहीं आया तो आप लोग उसको यहाँ पे लिख सको, राइट। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल नंबर वन, जो कि हमारा है preparation of Ringer's solution, right. इसमें सबसे पहले हम लोग इसका इंट्रोडक्शन लिखेंगे कि रिंगर सॉल्यूशन जो है वो एक ऐसा सॉल्यूशन है ऑफ सेवरल सॉल्ट्स, जिसके अंदर बहुत सारे सॉल्ट मिले हुए होते हैं, डिसॉल्व हुए हुए होते हैं, इन डिसॉल्व यानी कि हल हुए हुए होते हैं इन स्टीराइल सॉल्यूशन या स्टीराइल वाटर में, यानी कि जरासीम से पाक पानी के अंदर ये आपके डिफरेंट सॉल्ट्स जो हैं वो हल हुए हुए होते हैं। रिलेटिवली टू बॉडी फ्लूइड्स, जो कि हमारे बॉडी फ्लूइड से मुंसलिक होते हैं, ठीक है, यानी कि उन जैसी उनकी मिकदार होती है। It if in high osmolarity solution of various electrolytes, it is also called Hartmann's solution. इसको आप लोग हार्टमैन सॉल्यूशन भी कहते हो, राइट। फिर अपरेटस की बात आ जाती है तो अपरेटस में आप लोग वेइंग बैलेंस इस्तेमाल करोगे, स्पैचुला इस्तेमाल करते हो, फनल फनल इस्तेमाल करोगे, वॉच ग्लास इस्तेमाल करते हो, बीकर इस्तेमाल करोगे, स्टिरर हिलाने के लिए, वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क उसको मेयर करने के लिए आप लोग वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क इस्तेमाल करते हो। अब जहाँ पर आप लोगों ने अपरेटस बनाया है, इसी अपरेटस सॉरी आपने जहाँ पे ये लिखा है लिखा है अपरेटस, बिल्कुल इसकी ऑपोजिट साइड पे इस तरह से आप लोग वाइट पेज पे साइड पे आप पहले लाइन ड्रॉ करोगे पेंसिल के साथ, और उसके बाद आप लोग ऊपर एक्सपेरिमेंट नंबर वन लिखने के बाद उसके नीचे प्रिपरेशन ऑफ रिंगर सॉल्यूशन लिखते हो, ठीक है, जो आप लोगों का टाइटल है, और उसके नीचे आप कोई से भी दो या दो दो से तीन आप लोग जो आप लोगों ने अपरेटसेस लिखे थे उनमें से कोई से भी दो या तीन आप लोग अपरेटस बनाओगे, राइट। अगर आप बनाना नहीं चाहते हो तो आप लोग उसका प्रिंट निकलवाओ और उसको आप लोग यहाँ पे पेस्ट कर दो, राइट। अब इसके बाद अपरेटसेस लिख लिए, फिर आप लोग कंपोजिशन पे आ जाओ। आप कहते हो सोडियम क्लोराइड NaCl 8.6 ग्राम लेते हो, potassium chloride KCl 0.3 gram, glucose 1.8 gram, sodium lactate 3 gram, calcium chloride आप लोग 0.2 ग्राम लेते हो, और स्टीराइल वाटर इस्तेमाल कर रहे हो आप लोग थाउजेंड एम एल, ठीक है। थाउजेंड एम एल ये आप लोगों का क्वांटिटी सफिशिएंट होता है, ठीक है, जितना आपको मिकदार की ज़रूरत हो, राइट। अब हम लोग करेंगे क्या, procedure, wash all apparatus and let's dry them. आप लोग तमाम तर अपरेटस को धो लेते हो और उसके बाद उसको खुश्क होने रख देते हो। वेट ऑल इंग्रेडिएंट्स एक्यूरेटली, तमाम तर अज्जा को वज़न करते हो पूरा पूरा, एज गिवन इन रिक्वायरमेंट, जैसा कि हमें ज़रूरत में लिखा गया है। टेक अ बीकर, आप बीकर एक लोगे and add a small amount of water in it, और उसके अंदर थोड़ा सा पानी उसमें जमा करोगे, मीन शामिल करते हो। Add NaCl अब इसके अंदर NaCl डालते हो, KCl डालोगे एंड मिक्स it properly और उसको अच्छे से सही से उसको मिक्स करते हो। Then add sodium lactate और फिर आप इसके अंदर सोडियम लैक्टेट डालते हो इन the beaker, beaker में and then add calcium chloride and, uh, sorry hydrous calcium chloride अब इसमें डालोगे C A C L two water with water आप लोग ये डालते हो एंड मिक्स देम कम्प्लीटली और उसके बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हो। फिर आप लोग क्या करोगे, आप लोग pour them, pour the solution in volumetric flask. Volumetric flask में आप लोग इस सॉल्यूशन को डाल दोगे with the help of funnel, funnel की मदद से, राइट। वो जो आप लोगों की फनल इस तरह की शेप में होती है, ठीक है, इस तरह की शेप में होती है। आप लोग ये रखते हो अपने वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क पे और उसके ऊपर फिर आप लोग उसके अंदर से सारा का सारा अपना जो भी सॉल्यूशन है वो डाल दोगे। Then add more sterile water, अब आप लोग और मीन थोड़ा और स्टीराइल वाटर जमा करते हो, उसके अंदर डालते हो। If required, अगर तो हमें चाहिए to make up final volume, पूरा फाइनल वॉल्यूम बनाने के लिए जो कि हमारा है थाउजेंड एम एल, राइट। अब प्रिकॉशंस आ जाती हैं, यानी कि एहतियाती तदाबीर कौन सी हैं कि वे ऑल इंग्रेडिएंट्स एक्यूरेटली, तमाम तर अज्जा को सही सही यानी पूरा पूरा वजन कर लें। Mixing should be in orderly and thoroughly, mixing आपने जो करनी है वो होनी चाहिए ऑर्डरली यानी कि तरतीब के साथ और मुकम्मल होनी चाहिए, यानी कि पूरा पूरा हल हुआ हुआ होना चाहिए। फिर sterile water should be used, जरासीम से पाक पानी इस्तेमाल किया जाना चाहिए। अब हम लोग इसको इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं, इस Ringer's solution, Ringer's lactate solution को। आप कहते हो इस Ringer's solution use to maintain body electrolytes, body electrolytes को बैलेंस करने के लिए, मेंटेन करने के लिए, बरकरार रखने के लिए इस्तेमाल करते हो। फिर physiologically in vivo use in muscles test, physiologically यानी कि बॉडी के लिए आप लोग कब करते हो, जब आप लोगों ने मसल टेस्ट करना हो इन वीवो, तब हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक हो गया। यानी कि लिविंग, अ, सिस्टम के अंदर डालने के लिए हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। Such as cardiac and smooth muscles. Muscle test कौन से हैं आपके, कार्डियक मसल्स का टेस्ट या फिर स्मूथ मसल टेस्ट उसके अंदर। अब इसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे वाइट पेज पे आप लोग क्या करोगे, साइड पे लाइंस आपने ड्रॉ की, ठीक है, और उसके अंदर आप लोगों ने ये ड्रिप की फॉर्म में, ठीक है, आप लोग कहते हो ये ड्रिप की फॉर्म में आप लोग इस, इसको यहाँ पे आप लोग ये चीज़ बनाओगे और फिर इसके ऊपर आप लोग एक लेबल लगाते हो और लेबल के ऊपर आप ये चीज़ कंपोजिशन मेंशन कर दोगे, ऊपर नाम लिखोगे Ringer's Lactate, ठीक हो गया। और उसके बाद फिर आप लोग कंपोजिशन और इसकी कंपोजिशन इस तरह से लिख दी, नीचे मेंशन कर दिया prepare thousand M L of Ringer's lactate solution या रिंजर्स सॉल्यूशन।
राइट। ये हमारा फर्स्ट, फर्स्ट प्रैक्टिकल था। आई होप कि आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं। मैं एक दफ़ा आपको याद दिलाती चलूँ कि बच्चे pharmacology second year pharmacy technician का सब्जेक्ट है, ये फार्मेसी टेक्नीशियन फर्स्ट ईयर के बच्चे इसको नहीं लिखेंगे, राइट। अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।